हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका प्रिमिक्स के 133 हमारे सेशन में और हम यहाँ पर आपका लेना चाहते हैं कि मिनी फुल लेंथ टेस्ट मतलब क्या हुआ कि हम सभी के सभी के सभी जो वेरियस जो सब्जेक्ट से उठा कर कुछ-कुछ क्वेशन पूछेंगे सभी के सभी से या फिर हुमन राइट से तो इसको आप क्विक्ली मा कीजी पॉस कर सकते मैं रुकूंगा नहीं मैं रैपेड़ली बोलूगा आप पॉस कर यह जगा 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 अगर आपने इको सर्वे धंग से पड़ा है तो आपको पता होगा कि एंगस मैडिसन ने शुरू किया था प्रजेक्ट को और बहुत ही रापिडली यह इसको इसके बाद उनकी डेस के बाद बहुत लोगों ने इसको उठा लिया और अब यह historical economic data एकठा कर रहे है कि कब-कब कौन से कौन से सदी में क्या-क्या economy के बारे में बात हुई थी दूसरा income tax इंडिया में कौन लवी करता है कौन लगाता income tax union state दोनों या कोई भी नहीं तो एक option eliminate होगी है d none कोई तो लगाता है ठीक है तो अब इसका answer अब यहां mark कीजिए and यहां correct answer is union ठीक है union लगाता ही आपको पता है जो constitution ने schedule 7 में list जारी की है उसमें जो क्या लिखा गया है central government लगाएगी जो income tax apart from all the income tax apart from agricultural income ठीक और भी बहुत सारी यहां पर regulations हैं जिसके तहत हमारे income tax जिससे governed रहता है ओके लेकिन लगाएगा कौन union next third question आपने बताना है कौनसी कौनसी statement correct है पहला जो 73rd amendment थी constitution की इसने recognize किया urban local government as institutions of self government and दूसरा ये provision extend कर दी गई other similar areas में through पैसा act ठीक है तो आपने बताना है कौनसी कौनस यहां पर statements correct है और यहां pause कीजिए बिल्कुल सीधा साथा सवाल है पॉलिटी का आपको आना चाहिए और इसका correct answer is none of these क्योंकि जो 73rd amendment यह urban के लिए नहीं थी यह पंचायती के लिए अर्बन के लिए कौनसी है हमारी 74th amendment है और similar areas वाली नहीं अर्बन को लेके पैसा similar नहीं है पैसा extends only to पैसा अर्बन पे apply नहीं होता पैसा यह बात ध्यान रखनी है आपने तो यही बात हम नहीं है पर समझाईए आपको next question करते हैं बहुत जल्दी से आपने बताना है कि अगर economic ली देखा जाए तो public good इसमें से कौनसा कौनसा है which are the following is our public good national security fresh air patents youtube ठीक है आप सब यूट्यूब देख रहे हैं तो अपने बताना है कौनसा कौनसा इसमें से public good है ठीक है options आपके सामने यहां लगी हुई है इत्मिन national security अगर किसी एक की security हो रही है दूसरे के लिए कमी नहीं हो जाएगी अना fresh air generally लेकिन youtube भी आप देख रहे हो तो ऐसा नहीं किसी और के लिए वो वीडियो बंद हो जाएगा तो अब patents ऐसा नहीं है patents अगर किसी एक लाइसेंस लिया हुआ तो वही use कर सकता है बाकी और लोग license लेकर उसको use नहीं कर सकते तो हमने यही आपको समझाया है कि public goods को restrict किया जा सकता है ठीक है तब वो club goods या private goods बन जाएंगे and public goods यहां पे definition में बताईए कि अगर एक उसको use करे तो generally किसी दूसरे के लिए कमना पड़ जाया हो ठीक है जैसे television, youtube जो आपकी हावा, पानी, national defense त लेती हैं, अच्छा, low equilibrium trap, eco survey में पुरा chapter devote किया गया है, आपने हमें बताना है कि low equilibrium trap का क्या meaning है, यहां पर pause कीजिए कि मैं बहुत जल्दी जल्दी आपको options दिखा रहा हूँ, यहां pause कीजिए यहीं पर ही and इसको options को read कीजिए क्योंकि options में ही fine differences है, वहीं आपको समझाने च चाहते ही नहीं, जो higher tiers हैं जो, वो चाहते ही नहीं unwilling हैं वो कि अपने citizens पर tax लगाया जाए, क्योंकि tax लगाते हैं तो responsibility बढ़ती है, तो citizens demand करते हैं, services नहीं मिली, तो इसलिए वो outside resources पर ही depend करते रहते हैं and एक तरह से उन्होंने equilibrium बना लिया है, और वो equilibrium काफी low है, जो tax वग अपने citizens को tax करना ताकि वो हमसे जवाब दहीना लें and accordingly इसलिए बाहर से, बाहर से कहीं से भी resource इकटे करते रहें ताकि citizens को services जो जितनी देनी अपनी मर्जी से citizens को service दे सरकार, ठीक है, ओके, तो वो कह रहा है कि ये low equilibrium established हो गया है and इसका एक और reason populism भी लिखा हुआ है, और कह गए हो आप इसमें outside resources पर dependency आ रहाएगी हमेशा के लिए, ओके, एक और question देखते हैं फट अफट से, आपने बताना है कि Animal Welfare Board of India, India yearbook में mentioned है, इसमें थोड़ी सी खास बात है इसलिए पूछ रहे है, तो ये क्या ये Ministry of Environment, Forest and Climate Change के तहरत आता है, एक statutory advisory body है, ध्यान दीजेगा ठीके, और उसके बाद इसका headquarter कहाँ पर है, बलबगड हर्याना, तो क्योंकि हर्याना में दो headquarters बन गई है, अब important, जैसे हमारे solar बन गया, तो आपने बताना है, इसमें से कौनसी statements correct है, one, two, both, या none of these, again यहाँ pause कर सकते हैं, ठीके, pause करते रहिए कर टेस्ट करना जरूरी है, यह खुद को कितना retain किया, कितना नहीं, ठीके, ओके, तो यहाँ पर इसका answer गया है, both, दोनों correct है, क्योंकि पहले यह important क्यों हो गया, क्योंकि पहले इसका headquarter चेनाई में था, चेनाई से उठाकर इसको हर्याना में बलबगड में shift कर दिया गया, एक और question देखते हैं, जलो environment program है, development program, या UNCTAD, या इसमें से कोई भी नहीं है, ठीके, and again pause कीजी answer, इसका correct answer is, UNCTAD, अंग्टाल इसको करवात है, ये भी yearbook में mentioned है, इसलिए सवाल बनाया आपके लिए, और particularly यहाँ, ये UNCTAD के तहत ही कराया जाता है, एक पूरा cooperation, एक mechanism है, एक ऐसा पूरा जाता कि, जो countries, जो produce करती हैं, और जो consume करती हैं, timber को, लकडी को, उसके फीरोग को थोड़ा सा, जो easy हो जाए, diversify हो जाए, sources, trade फैले, और उसके लिए, जो research, development required है, forest management के लिए, timber, जो की forest, जो वहाँ पर forest बनाया जा रहे है, जो की, पर्टिकलर इसलिए, timber, जो बेचने वाले, commercial timber के लिए ब बूलना मत, ठीक है, paper में आ सकता है, एक question चलो आप सब के लिए और, तो ये आपने हमें बताना है, बहुत ज़्यादा news में भी है, और इसकी add भी आ रही है, तो आपको थोड़ा सा असान हो गया, तो ये है, pneumococcal, PCV बोलते है, pneumococcal conjugate vaccine, ठीक है, PCV के तहत कौनसी, कौनसी statement यहां correct है, ये बच्चों को pneumonia, क्या ये बात यहीं से बन रही है, pneumonia को reduce करने के लिए दिया गया है, जो कि बहुत ही एक major cause है, child mortality का बच्चों के, जो बहुत चोटे बच्चों को हो जाता है, बच्चे मर जाता है, और उसके बाद ये तीन states में launch किया गया था, 2017 में, तो आपन ये pneumonia को capture करता है, pneumonia multiple reasons कारणों से होता है, और जैसे कि even bacteria, virus, जो किसी भी तरह से हो सकता है, ठीक है, और इंडिया में बहुत बड़ा एक ये reason है, child mortality का, तो इसके लिए हमने एक हमने शुरू कर दिये vaccine, ठीक है, एक चलो चलते चलते आखरी, जो नौजवान question, 9th, ये भी आना है कि Indian Ocean Rim Association के respect में कौनसी कौनसी statement correct है, ठीक है, I.O.R.A. पहला, ये एक regional forum है, और उसके बाद ये tripartite in nature है, tripartite का मतलब 3 तरह की चीज़े, government भी आती है, academy मतलब जो पढ़े लिके लोग, वो जो professor type वो भी आते हैं, और business भी आते हैं, आपस में, क्या I.O.R.A. में तीनो कौनसी statements यहां पर again correct है, ठीक है, यहां pause कीजी again, ठीक है, इसे सवाल बिल्कुर current face type वाले, answer is, both are correct, ठीक है, दोनों ही correct है, और ये देखो, पहले जो I.O.R.A. था, इसके पहले इसका नाम क्या था, I.O.R. A.R.C., prelims में question आ चुक है, ठीक है, जो Indian Ocean, जो RIM Association, regional cooperation थी, उसके ब वो बनाया गया था, gradually बदलते बदलते अभी क्या बहुंच गया है, इंडिया ने इसको I.O.R. A. जो हमने जो establish करने में help करी है, इंडिया ने engagement में increase करती इसके साथ, इसकी पहली meeting हुई थी, अभी कहां पर I.O.R. A. की, जो एकदम renewed जो चीज है, Indonesia March 2017 में हुई थी, ठीक है, दोस्तों, चलो एक question जाते जाते और देख लीजे, और ये है कि आप बताईए कि Asia Pacific Ministerial Conference हुई है अभी Housing and Urban Development, ठीक है, APMCHUD, APMCHUD करके अगबारों में आ था, तो आपने बताना है कि ये 2006 में establish हुआ था, ठीक है, जो APMCHUD और किसके, जो Government of India ने establish किया था, under Ministry of Housing and Poverty Television and UN Habitat, UN की body होती है, UN Habitat, जो घर बनाने में help करती है, और उसके बाद जो objective क्या होता है, APMCHUD का, ये इसको जो भी objective है, वो उसको डेली declaration का नाम दिया गया, क्या ये बात सही है, क्या डेली declaration, APMCHUD ने भी दी है, ठीक है कि हम क्या करेंगे, जो अडॉप्ट किया है, जो भी declaration को, Asia Pacific region में हम जो urban development और housing वगारा पर काम करेंगे, आपने बताना है, इसमें से कौनसी statements correct है, तो ये बहुती simple सा, वैसे question बहुती trivial है, लेकिन exam में से सवाल पूछे गए हैं, और आप इनको you tend to overlook, इसलिए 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 सिरफ knowledge impart करने के लिए है, दोनो statements correct है, ठीक है, तो APMCHUD अपना इंडिया ये बुक में mentioned है, आपको पता होना चाहिए, इसलिए इंडिया इबुक से उठाया हमने, और ये डेली declaration ही दी गई है, कि हम अपने जो particular जो region में हमने housing development करने है, urbanization को ढंक से कराने है, और इंडिया इसका पहला chair मतलब पहला, जो position of chairmanship है, वो इंडिया के पास ही आ इसलिए खुद पर विश्वास होना जरूरी है, बहुत बार आपको लगता है, नहीं नहीं जो मैं सोच रहा हूं वो गलत है, ठीके नहीं, बहुत majority of the times आप जो सोच रहे हैं, जो logic लगा रहे हैं, क्योंकि आपने इतने सवाल तो पर attempt कर ली होते हैं, आपको पता होता है क् या गलत, तो खुद पर विश्वास कीजिए, क्योंकि आप बहुत साय चमतकार कर सकते हैं, कि rank आ सकते हैं, बहुत लोगों के rank आ रहे हैं, जो बहुत महनती लोग हैं, और otherwise ऐसा नहीं था कि पीछे कोई चान से तारे तोड़े थे, कोई IATIM से थे वो, नहीं, अगर IATIM जा हैं, बहुत जल्द, ठीक है, थैंक्स अलोट, गुद नाइट